भूल होना परकिर्ती है, मान लेना संस्किर्ती है और उसे सुधार लेना प्रगती है नमस्कार साथियों, मैं हूँ आचारे राम मिस्रा, अपने चैनल एश्टो आरबी में आप सभी साथियों का हार्दिक दिल से स्वागत करता हूँ साथियों, आज का जो विशेश कारेकरम है, वो होने वाला है करकरासी के लिए और करकरासी के जो अधिपती है, वो कौन है? चंद्रमा और चंद्रमा की जो परकिर्ती है, वो कैसी है? सीतल है यानि करकरासी के जो जातक हैं वो कैसे होने चाहिए? सीतल होने चाहिए, सौम्मे होने चाहिए, सुसील होने चाहिए और होते भी ऐसा ही है करकर आसी के जो जातक है वो अपने बारे में तो होते ही होते हैं अच्छे लेकिन अन्य ब्यक्तियों के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं कुछ ब्यक्ति यानि जिनके ग्रहा कष्टी हैं नीच के हैं दसा कष्टी है तो कही न कही थोड़ा सा वो कष्टी हो जाते हैं अपने लिए भी और दूसरे के लिए भी लेकिन ऐसे ब्यक्तियों के लिए साथियों में एक बिसे सूचना आपको देना चाहता हूं कि आप शुब चल रही है तो ऐसे विक्ति के लिए दिन दुगनी राचोगनी विर्धी होती है और जिस विक्ति के नीच के गरा है असुब गरा है नीच दृष्टी से एक दूसरे को देख रहे हैं गुरू चांडाल योग बन रहा है चंदरगर्णी योग बन रहा है अंगारक चैनल में और वीडियो के डिस्क्रप्शन में नंबर दे दिया गया है आप लोगों ने वर्टसेप पर अपनी डिटेल भेज देनी है अपना डेट ओबर जन टाइम बर्थ प्लेस यह आपने वर्टसेप कर देना है और उसके बाद जो है 15 मिनट बाद आप कॉल करेंगे त आपको बता दिया जाएगा तो साथियों आईए मैं आपको बताने जा रहा हूं यानि करक रासी के बारे में करक रासी के जो जातक है 22 अप्रेल गुरु गरहा यानि रासी प्रिवतन कर रहे हैं मेस रासी में जा रहे हैं तो स्वाभाविक है कि अन्य रासियों पर भी प्र तो उसके लिए क्या करना है, सुभ है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, तो ये सारी चीजे में आगे आपको बताऊंगा, और चंदर रासी वालों, करक रासी के जो जातक हैं, आपको विसेश विसेश, यानि धनो रासी वालों से, मिन रासी वालों से, सिंग रासी वालों आप चैनल जो है सबस्क्राइब जरूर करें, लाइक जरूर करें, फेस्बुक पेज ऐच्टो आरभी को फॉलो जरूर करें और सबस्क्राइब जरूर करें आईये सुनते हैं आपकी रासी कहाई करकरासी वालों के लिए यह साल धन, नौकरी, ब्यापार और किसी भी मामली को जो आपकी इच्चा हो ये बेहतर बनाने वाला है नौकरी पेशा जातकों कोई साल कोई खास तोफा मिल सकता है वहीं दूसरी और छात्रों को भी साल के दूसरे भाग में सुभ समाचार मिल सकते हैं यदि आप सही रास्ते पर चल रहे हैं तो आपको अपनी जीवन साथी का सहयोग मिलेगा परिवार के सभी बड़ी बुजुर्गों के परती आस्था और विश्वास रखें और किसी भी कारे में उनका सहयोग लेंगे तो निश्चित रूप से परिवार की प्रेसानिया कम होगी तो साथियों मैं आपके लिए करने चा रहा हूँ नव भविश्यवानिया जो आपके लिए सिद्ध घटित होगी यदि आप कुंडली परडिक्शन कराके कुंडली में जो कोई दिक्कत है उसका उपाय करके यदि आप जो है ये उपाय करते हैं तो आप लोगों के लिए सुब रहेगा और ये नव भविश्यवानिया आपके जीवन में कारगर साबित होगी और आपका कोई भी रुकाववा कारे बनेगा कोट के चेरी की नोवत खतम होगी मान से कष्ट दूर होगा बिमारियां हटेगी स्वास्ते अच्छा होगा दामपत्ते जीवन में मन मोटाव खतम होगा संतान की प्रोब्लम चल रही वो ठीक होगी तो आईए सुनते हैं पहला यानि करक सिक्षा का रासिफल महावविश्यवानी विद्यार्थियों के लिए पहली करक रासिफल 2024 के अनुसार विद्यार्थियों के लिए यह साल अच्छा रहेगा खास तोर पर वे चात्र जो कुछ नया सीखने और सीखनी की इच्छा रखते हैं उन्हें अपने प्रियासों में सफलता मिलेगी इस वर्स आप अपनी पढ़ाई को लेकर गंभीर रहेंगे और कड़ी मेहनत से अपनी लख्चों को प्राप्त करने की पूरी कोसिज करेंगे अगस्त से सितंबर का महना विद्यार्थियों के लिए बेहतर सावित होगा सिविल सर्विसेज, इंजिनियरिंग, मेडिकल और मैनेजमेंड जैसी प्रिक्षाओं की तयारी कर रहे जातकों को इस अवदी में कोई बड़ी सपलता मिल सकती है इसलिए अपने प्रियास जारी रखें और अच्छे प्रिनाम के लिए कड़ी मेहनत करते रहें जो चातर उच्छ सिख्षा के लिए बिदेश जाने की तयारी कर रहे हैं उन्हीं इस साल दुनिया के कुछ पर्तिष्टित सिख्षन सस्तानों में प्रिवेश मिल सकता है यहाँ आपके केरियर के लिए अच्छा मौका हो सकता है इस वर्स आप कोसल सिख्षा की बिशा में सार्थक प्रियास कर सकते हैं एम्बे की तयारी कर रहे चातरों को साल के मध्धी में कुछ दिक्कतों का सामना करना पर सकता है क्योंकि जून से जुलाई की बीच आपका ध्यान पढ़ाई से हट सकता है इस समय आपका ध्यान पढ़ाई की जड़ात नहीं और लगेगा जो आपके लिए ठीक नहीं होगा इसलिए बेहतर होगा आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे प्रिक्षा के दिनों में ज़्यादा तनाव न ले और अपना मूड फ्रेस रखें कुल मिलाकर सितारों की चाल कहती है कि साल 2024 तक रासी के यानि करक रासी के जो इस्टुडेंट है इनके लिए कई सोगात लेकर आएगा करक सिक्षा रासी फल 2024 के बारे में आप लोगों के लिए बहुत अच्छी सबलता मिलेगी करक रासी फल 2024 के अनुसार करक रासी वालों के बैवाहिक जीवन के लिए या साल उतार चड़ाओ भरा रहेगा घर में कुछ विवाद हो सकते हैं हालंकि जो भी प्रिस्तित्याद के पक्ष में रहेगी इस साल किसी वित्रा की गलत फैमी से बचे हैं और जीवन साती के साथ बाच्चीत के जरिये मामले सुलजा लें अपनी जीवन साती पर विश्वास मनाये रखें और उनकी पूरी मदद करें जी हाँ इस वर्स जीवन साती के स्वास्ते में ग्राव अटा सकती है इसलिए उनके स्वास्ते का ध्यान रखें जो दमपती अपने पहले बच्चे के जन्म का इंदिजार कर रहे हैं उन्हें इस साल तोफा मिल सकता है वहीं दूसरी और अविवाही जातक ब्युहा के बंदन में बनेंगे अगर आप अरजेंट मैरीज कर रहे हैं तो अपने होने वाले लाइफ पार्टन के बारे में पूर के मध्य में बच्चों के सुवाव में बदलाव आ सकता है और वह किसी बात को लेकर जिद्दी भी हो सकते हैं ऐसे में बच्चों को डाटने की बजाए उन्हें प्यार से समझाएं जून से सितंबर के भी संतान के स्वास्तिपराधिक ध्यान देना होगा आपको इस दोरान बच्चों को संक्रम और मौसमी बिमारियों से समस्या हो सकती है इस से भी उन्हें बचाएं ये साल बच्चों की सेहत के मामले में किसी तरह की लापरवाही न करें नहीं तो आपको बड़ी परिसानी का सामना करना पर सकता है जे हां तीसरी महा भविश्यवाणी करक 2024 फाइ बच्चा रहने वाला है विशेश रूप से उत्तम योग बन रहा है इस अवधी में आपको कई माध्यमों से आय और धन की प्राप्ति होगी धन में ब्रदी होगी आर्थिक इस ती मजबूति आने से आप समाजिक प्रतिष्टा में ब्रदी होगी इस दोरान लोगों से जोल बढ़ेगा और आपके आर्थिक सलागी लेंगे हालांकि इन सब के बीच आर्थिक मामलों में थोड़ा ध्यान रखना होगा क्योंकि इस अवधी में धन हानी हो सकती है इसलिए आर्थिक मामलों में बिना सोचे समझे कोई भी कदम न उठाएं अगर आप पुस्तेनी क जारोवार कर रहे हैं तो इस साल उसका बिस्तार होगा और आपको आर्थिक लाव होगा साल के मद्दे में खर्चे थोड़े बर सकते हैं लेकिन चिंता न करें क्योंकि खर्चों में बिर्धी के साथ साथ आए में भी बिर्धी होगी इस दोरान धन हानी होने के भी संभाव इसलिए निवीश योजना में साब धानी वरतें इस अवधी में सेर बजयार में पैसा लगाने पर लापरवाही न करें हाला कि कुछ समय बात परिश्थितियों में फिर आपके पक्ष हो जाएगी कुल मिलाकर देखा जाए तो साल 2024 करकरासी वालों के लिए आर्थिक रूप स ब्यापार रासिफल महावविश्यमानी रासिफल 2024 का नुसार ब्यापार के द्रिश्थि से यहाँ एक लाभ दायक वरस है ब्यापारी इस वरस अधिक लाभ कमा सकते हैं यदि आपका खुद का व्योसा है तो उस चेतर में आपको प्रसिद्धी मिलेगी अगर आपको कर्ज लेनी की योजना बना रहे हैं तो आपको सपलता मिलेगी इस कर्ज से आपको ब्यापार में इस कर्ज को आप ब्यापने ब्यापार में लगा सकते हैं कारोबार बिरोधी सक्रिय होंगे लेकिन डरनी की जरुत नहीं है अहिंकार और प्रोध की पूरी तरह त्याग करे तो आप सफल होंगे पांचवी महावविश्यवानी कैरियर की रासी फल 2023 से 2024 के अनुसार करक रासी वालों के लिए इस साल कैरियर की लिहा से काफी अच्छा रहने वाला है इस बात की परवल संभावना है कि इस वर्स आपको मेहनत का लाव मिलेगा इसलिए अपने प्रयाज जारी रखे हैं आगे बढ़ते रहें फरवरी से मार्च यानि 2024 नौंबर दिसंबर का समय आपके करियर बेहद मातोपूर्ण सावित होने की संभावना है इस अवदी में आपको अपनी नौकरी ब्यापार के लेकर अच्छी खबर मिल सकती है नौकरी पेसा जातकों के लिए प्रमोशन बेतन ब्रधियों और ब्यापार से जुड़े जातकों के लिए धनलाब की संभावना है वहीं नौकरी पेसा है नौकरी की तलास कर रहे लोगों को सितंबर अक्टुबर दिसंबर अंत में नौकरी मिल सकती है इसके अलावा जो लोग ब्यापार कर रहे हैं उनके के जरे सभी समस्यां और विवादों को सांतिपून तरिके से सुल्जाने की कोसिस करें अप्रेल से जुलाई की 20 का समय करेर के लिया से थोड़ा अधिक साबधानी पूरवक आपको रहना पड़ेगा ये सबधी में बिना सोचे समझे क्रोधित होकर भी कोई कारे का फैसला करें इस दोरान नौकरी पेसा जातकों को जल्दबाजी में इस्तीफा नहीं देना चाहिए अन्य था उन्हें दूसरी नौकरी के लिए दुजार करना पड़ सकता है जी हां वहीं ब्यापार करने वाले जातकों को बिना सोचे समझे किसी भी तरह का निवेश करने से बचना वाला है क्योंकि इस साल आपकी लब लाइफ में एक और कदम उठेगा अपने रिस्ते को नई मजबूती देंगे इसका प्रिणाम यहा होगा कि आपके प्रिया के साथ संबंद पहले से अधिक मजबूत होंगे आप दोनों के बीच आपसी विश्वास बढ़ेगा सितारों की चाल कह रही है किस साल आप अपने प्रिया के और करीब आएंगे इस दोरान अपने पार्टर की भवनाओं को समझेंगे उनकी बातों को महतु देंगे प्रेम परसंगे मामलों में आप बहुत ही अच्छा रहने वाला है ध्यान रखें कि इस अवदी में अपनी बिचारो पर आपके प्रेय के साथ आपकी काफी मुलाकात होगी इस दोरान आप एक दूसरे पर अपने दिल की बात साजा करेंगे इस दोरान आप थोड़ा संबल कर रहें क्योंकि आपकी नीजी बातों को कोई और भी जान सकता है अगर आप नौकरी पेसा कारिश्तल पर किसी सह कर् रखें कि दफ्तर में आपके रिस्ते के बारे में किसी को पताना चले नहीं तो आपको बेवजा की गौसिप का सामना करना पर सकता है वहीं अगर आप कॉलेज में पड़ रहे हैं तो आपका दिन आपका दिल आपने सहपाटी के लिए धरक सकता है हालांकि यहां एक तरफा होगा लेकिन अपने प्यार का इजहार करने के बाद पार्टनर का कुछ समय बाद आप से प्यार करने लगेगा सातुई सबसे महा बड़ी भविष्यवानी संबंध रासी फल भविष्यवानी करक रासी 2023 से 2024 के अनुसार इस बर सापका परिवरिक जीवन बहुती सांदार रहने वाला है इस बर सापके परिवरिक जीवन शांती सदभाव रहेगा माता की किरपा आश्रिबाद घर में सुक स पिता इका स्वास्तिया पर विष्यवत ध्यान देनी के आउ सकता होगी इस साल आप घर की सोवा बड़ा सकते हैं नया घर खरी सकते हैं या कोई नया वाहन खरी सकते हैं इस साल परिजनों के बीच किसी विवाद को लेकर विवाद हो सकता है हालांकि सुरुवात की बहस के ही सामान्य हो जाएगी परिवार में भाई वैनों का सयोग आपको मिलता रहेगा जरुत पड़ी तो आपके आर्थिक मदद के लिए भी तयार रहेंगे साल के अंतर में आप अपनी परिवार के साथ कहीं गूमने जा सकते हैं गरहों की इस्तितिक अनुर्शार आपके साथ या हाँ विश्यवानी साथियों साल 2023 से 2024 के अनुसार इस वर्स आपका स्वास्त कुछ नरम रहने वाला है इसी अवादी में आप थोड़ी तनाव में रह सकते हैं काम का जैनने किसी मामली में चिंता अधिक तनाव दे सकती है इसलिए बेहतर होगा आप ज़्यादा न सोचें अपनी कती से काम करते रहें कारेच्छेतर और घर में हो रही विवादों को आर्थिक तोल न दे नहीं तो मालसिक तनाव चिंता बढ़ सकती है इस वर्स लंबी दूरी की यात्रा पर जाने से आर्थिक ठकान महसुस होगी बिदेश यात्रा भी हो सकती है इसलिए इस दोरा आराम दायत कपड़े पहने और हलका आहर लें ताकि यात्रा में कोई प्रेशानी न हो जुलाई में सितंबर की भी सिर्दर्द बुखार मौसमी बिमारें आपके स्वास्ते पर प्रतिग्रू प्रभाव डालेगी इसके राव अनिंद्रा भी सिकायत हो सकती है आपको आप जो है विकारों से बचने के लिए संतुलित आहर लें सहीं में दिंचरे अपनाएं स्वास्ते के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप ज्याद़ ज्यादा पानी पिए यह आप किसी पुरानी रोग से पीडित हैं तो इस वर्स आपका दर्द कुछ बढ़ सकता है क्योंकि यह रोग आपके सिर से प्रेसान हो सकता है किसी भी तरह की तकलीप पर तुरंट डॉक्टे सला लें बारिस के मौसम में जोडों का दर्द भी आपके समस्य से हो सकती है इसलिए नियमित रूप से टहलें और जोडों की मालिस करें साथ ही पेट समन्दी विकार से बचने के संतुलित आहर लें और साथियों लाष्ट में नवी जो इन आठ भविश्यवानियों का जो बिसलेशन है वो मैं आपको बता रहा हूं इस नए आने वाले साल यानी दोहजार चोविस केवल एक या दो छेतर में ऐसे होंगे जिनमें आपको कुछ दिक्कतों का सामना करना प अपना कदम आगे बड़ा हैं आपके जीवन को बहतर बनाने में आपकी बहुत मददगार होगी आपके गुरू की सलाहा और सासात में साथियों यदि आपकी जनकुनली में मोती रतन शुट होता है तो मोती रतन आप जरूर धरन करें और इसके सासात में दिरस्पति का लिष्ट करने के लिए आप मोती और पुख्रा जरूदार्ण करें और फिर मैं कहूंगा सातियों अपनी कुंडली का बिसलेशन जरूर करवाएं क्योंकि यह जो रासी फल है चंद रासी पर आधारित है सभी करोडों लोगों के लिए है लेकिन अपना परसनल जानने के लिए अपनी कुंडली का आप जो है बिसलेशन जरूर कराएं पडिक्सन जरूर कराएं ताकि आपके जीवन में सुब हो आपका जीवन फले फुले और आपके घर में सब इस्तिती आनन्दायक हो राधे राधे